प्रिय मित्रों, नमस्कार। आज हम अपने इस चैनल के अंतर्गत आपके साथ तेज पत्ता से संबंधित जानकारी लेकर प्रस्तुत हुए हैं। मित्रों, भारतीय व्यंजनों में महक और सुगंध के लिए तेज पत्ते का उपयोग आमतौर पर किया जाता है। लोगों को लगता है कि इससे सब्जी में अच्छी खुशबू आती है, लेकिन इस पत्ते के कई स्वास्थ्य लाभ भी होते हैं। तेज पत्ते के तेल में कई प्रकार के औषधीय गुण होते हैं जो कि स्वास्थ्य के लिए काफी लाभप्रद होते हैं। इस तेल से कई प्रकार के ऑइंटमेंट बनते हैं और इनमें एंटीबैक्टीरियल और एंटी फंगस गुण होते हैं। इसमें एंटीऑक्सीडेंट भी भरपूर मात्रा में होता है। तेज पत्ता एक प्रकार का मसाला होता है जिसमें copper, potassium, calcium, magnesium, selenium और आयरन की मात्रा काफी ज्यादा होती है, लेकिन हम में से बहुत कम लोगों को इसके गुणों के बारे में पता होता है। मित्रों, तेज पत्ता पाचन में सहायक होता है और इसके सेवन से कई प्रकार के पाचन संबंधी विकार सही हो जाते हैं। अगर आपको कब्ज, एसिडिटी और ऐंठन की शिकायत रहती है तो तेज पत्ता आपके लिए रामबाण साबित हो सकता है। मित्रों, नींद ज्यादा आने पर तेज पत्ते को पानी में कम से कम छह घंटे तक भिगो दें और उठने के बाद उस पानी को पी लें। इससे आपको काफी राहत मिलेगी और नींद वाला हैंगओवर उतर जाएगा। मित्रों, तेज पत्ता घाव को जल्दी भरने में बहुत ही मददगार होता है। सांप काटने पर जहर निकालने के लिए कीड़े मकोड़ों के काटने जैसी समस्याओं के इलाज में इसका इस्तेमाल किया जाता है। इन पत्तों के तेल में एंटी फंगल और एंटी बैक्टीरियल गुण होते हैं जो स्किन को इन्फेक्शन से बचाता है। मित्रों, सिर में जुओं से परेशान हैं तो तेज पत्ता आपके बहुत काम आ सकता है। पानी में तेज पत्तों को अच्छी तरह से मसल कर डालें और उसे खूब उबालें। जब तक पानी आधा न रह जाए, इस पानी को बालों की जड़ों में लगाएं, जू की समस्या दूर हो जाएगी, साथ ही बाल भी घने और चमकदार होंगे। मित्रों, टाइप टू diabities के इलाज में तेज पत्ता बहुत ही फायदेमंद होता है। यह ब्लड ग्लूकोज, कोलेस्ट्रॉल और ट्राइग्लिसराइड के लेवल को कम करता है। इसके जल्दी असर के लिए इन पत्तों का पाउडर लगातार 30 दिनों तक इस्तेमाल करते रहना चाहिए। इससे दिल सही तरीके से काम करता है। तेज पत्ता एंटीऑक्सीडेंट से भरपूर होता है जो diabities काफी हद तक कंट्रोल करता है। मित्रों, गर्मियों में ज्यादा खट्टा खाने से और कुछ कारणों से नाक से खून निकलना एक आम समस्या है।
इसके लिए दो से तीन तेज पत्ते को पानी में उबालें। जब तक पानी आधा न रह जाए, ठंडा होने पर इसे पी लें। नाक से खून निकलना बंद हो जाता है। मित्रों, सिर्फ खाने का स्वाद ही नहीं बढ़ाता तेज पत्ता, बल्कि हेल्थ को भी सही रखता है। बालों की झड़ने की समस्या से परेशान हैं तो इसका इस्तेमाल आज से ही शुरू कर दीजिए। मित्रों, तेज पत्ता न सिर्फ kidney के इन्फेक्शन को दूर करता है, बल्कि स्टोन की समस्या को भी खत्म करता है। स्टोन प्रॉब्लम होने पर गर्म पानी में तेज पत्ते को उबालें और ठंडा करके पिएं, काफी फायदा होगा। मित्रों, तेज पत्ता फाइटोन्यूट्रिएंट्स से भरपूर होता है, जो cardiovascular बीमारियों जैसे हार्ट अटैक और स्ट्रोक की संभावना को कम करता है। इसके अलावा इसमें salicylates, phytonutrients, rutin, caffeic acid मौजूद होते हैं, जो हार्ट के फंक्शन को सही रखते हैं। इस तरह की किसी भी संभावना नजर आने पर तेज पत्ता और गुलाब के फूलों को पानी में अच्छी तरह से उबालें जब तक पानी आधा न रह जाए। ठंडा होने पर इसे पिएं। मित्रों, सर्दी जुकाम या किसी भी प्रकार के अन्य इन्फेक्शन से छुटकारा दिलाने में तेज पत्ते का इस्तेमाल बहुत ही कारगर होता है। सांस की बीमारियों में आराम के लिए दो से तीन तेज पत्ते को पानी में 10 मिनट तक उबालें। इस पानी में कॉटन या टावल को भिगोकर निचोड़ लें और उसे सीने पर रखें। तेज पत्ते से बनी हुई चाय बुखार में बहुत जल्दी आराम दिलाती है। मित्रों, इन पत्तों से निकलने वाले तेल में एंटी इन्फ्लेमेटरी गुण पाए जाते हैं, जो दर्द, ऐंठन, अर्थराइटिस, खिंचाव आदि को दूर करने में मददगार होते हैं। कान के पीछे इसके तेल की मालिश करने से माइग्रेन और सर दर्द में आराम मिलता है। ब्लड सर्कुलेशन को सही रखने के साथ ही यह जोड़ों के दर्द को भी दूर करता है। पानी में तेज पत्ता डालकर उबालें और ठंडा करके पिएं। मित्रों, महिलाओं में मित्रों फॉलिक एसिड से भरपूर तेज पत्ता प्रेगनेंसी के तीन महीने पहले और बाद दोनों ही सिचुएशंस में शरीर की कमी को पूरा करता है। साथ ही शिशु के जन्म के समय होने वाली कई प्रॉब्लम्स को दूर करता है। मित्रों, तेज पत्ता में cancer से लड़ने के गुण होते हैं। इसमें कैफिक एसिड, क्वेरसेटिन और यूगिनेल नामक तत्व होते हैं, जो मेटाबॉलिज्म को cancer जैसी घातक बीमारी को होने से रोकते हैं। मित्रों, हमारे इस चैनल पर आपको दी गई जानकारी यदि लाभदायी प्रतीत हुई हो और आपका ज्ञानवर्धन हुआ हो तो हमारे इस चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें तथा शेयर करें। धन्यवाद।